नमस्कार दोस्तों, मैं आदित्य कुलश्रेष्ठ आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Palinoia IAS पे। लास्ट के हम लोगों ने दो वीडियोस में देखा था NORTH AMERICA के बारे में, हम उसकी कोस्ट लाइन पे हम लोगों ने ध्यान दी थी। इस वीडियो में हम लोग ध्यान देंगे कि MOUNTAINS RANGES कौन-कौन सी हैं यहाँ पर, और MOUNTAINS RANGES के साथ-साथ उनकी लोकेशंस क्या हैं और उनको किस नाम से जाना जाता है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए, ये जो पैसिफिक ओशियन वाली साइड है, इस जगह पे जो माउंटेन रेंज है उसको हम NORTH AMERICA कॉर्डिलेरा बोलते हैं। कॉर्डिलेरा का मीन्स होता है कि माउंटेन की जो, जो माउंटेन बना है जिस तरीके से, या तो वो बना है डिफरेंट टाइम फॉर्मेशन से, या फिर वो डिफरेंट समय काल से बना है, या फिर वो बना है डिफरेंट प्रोसेस से। उसका जो प्रोसेस है वो अलग है। जैसे बहुत सारे प्रोसेसेस होते हैं माउंटेन्स के, जैसे फोल्ड, फोल्ड माउंटेन्स होते हैं, जब कोई दो प्लेट आपस में टकराती हैं, बड़ी प्लेट। देखिए मैं बताता हूँ यहाँ पे, यहाँ से जो एक पैसिफिक प्लेट है इस जगह पे, और इस जगह पे जो हमारी है ये नॉर्थ अमेरिकन प्लेट है। ये दो प्लेट जब आपस में टकराई और इनके टकराने से यहाँ पे कंप्रेशन हुआ, कंप्रेशन होने के बाद जो भारी प्लेट थी वो नीचे चली गई और जो हल्की प्लेट थी वो ऊपर आ गई। तो जो भारी प्लेट थी उस प्लेट वो थी Pacific plate. Pacific plate actually basalt से बनी है, और जो North American plate, North American plate है, ये हमारी प्लेट बनी है ग्रेनाइट से। ग्रेनाइट हल्का होता है, बसाल्ट भारी होता है, इसीलिए पैसिफिक प्लेट नीचे चली गई और ग्रेनाइट वाली प्लेट ऊपर रह गई। तो इस तरीके से यहाँ पे माउंटेन्स का फॉर्मेशन हुआ। <coughs> इस तरीके से यहाँ पे माउंटेन का फॉर्मेशन हुआ। इसी फॉर्मेशन के साथ इस तरफ कुछ RANGES बनी, यहाँ से RANGES कुछ हैं यहाँ पे, ये हम लोग पढ़ेंगे। तो इसमें पहली रेंज जो हम लोग पढ़ेंगे वो है ब्रूक्स रेंज। ये अलास्का के सबसे ऊपरी, ऊपरी तरफ है ब्रूक्स रेंज। इस रेंज की हाईएस्ट पीक जो है वो है माउंट इजोतो। ये ब्रूक्स रेंज है इधर, इसकी हाईएस्ट पीक माउंट इजोतो है। उसके बाद नीचे आते हैं तो देखिए यहाँ पर है अलास्का रेंज, ये अलास्का रेंज है हमारी। अलास्का रेंज की हाईएस्ट पीक जो है वो है डेनाली, और डेनाली को हम लोग जानते हैं दूसरे नाम से माउंट मैकेनली। माउंट मैकेनली ये NORTH AMERICA की सबसे हाईएस्ट पीक है। NORTH AMERICA की ये सबसे हाईएस्ट पीक है और ये एक एक्टिव वॉल्केनो भी है। ध्यान रखिएगा, मार्क कर लीजिएगा, ये एक एक्टिव वॉल्केनो, वॉल्केनो भी है और ये NORTH AMERICA की सबसे हाईएस्ट पीक भी है।
ब्रूक्स रेंज और अलास्का रेंज के बीच में एक PLATEAUS पड़ता है, जिस PLATEAUS का नाम है यूकॉन PLATEAUS. एक्चुअली यहाँ पे एक रिवर भी बहती है, वो बताऊंगा मैं आपको रिवर कहाँ से आ रही है और कहाँ पे। तो यहाँ पे एक PLATEAUS है, उसका नाम है Yukon plateau, Y U K A N, Yukon है सॉरी, यूकॉन PLATEAUS. तो ये PLATEAUS ब्रूक्स रेंज और अलास्का रेंज के बीच में है, यूकॉन, Y U K O N. तो यूकॉन PLATEAUS अलास्का और ब्रूक्स रेंज के बीच में है। उसके बाद हम लोग नीचे आते हैं तो आपको एक कोस्ट रेंज मिलेगी। ये जो रेंज है ये कोस्ट रेंज है, कोस्ट रेंज। कोस्ट रेंज की जो हाईएस्ट पीक है वो है माउंट लोगन, और ये कोस्ट रेंज आपको कनाडा में मिलेगी। ये इधर कुछ कनाडा का हिस्सा है, तो ये कनाडा में, और ये कनाडा की सबसे हाईएस्ट पीक है। कनाडा की हाईएस्ट पीक जो है वो है माउंट लोगन। ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, प्रीलिम्स का क्वेश्चन आ जाएगा कि कनाडा की हाईएस्ट पीक बताइए, तो वो माउंट लोगन है। या फिर माउंट लोगन कहाँ पर सिचुएटेड है, तो वो आएगा कनाडा में। कनाडा में माउंट लोगन सिचुएटेड है कोस्ट रेंज में, और ये कनाडा की सेकंड नंबर की हाईएस्ट <coughs> माउंटेन, माउंटेन पीक है। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद हम लोग नीचे आएंगे तो नीचे आपको एक और जगह दिखेगी इसी माउंट रेंज में। जब आप नीचे आएंगे, आ, कोस्ट रेंज में आप जब आप नीचे आएंगे तो इधर एक PLATEAUS पड़ता है। उस PLATEAUS को हम बोलते हैं ब्रिटिश कोलंबिया PLATEAUS या कोलंबिया PLATEAUS. इस PLATEAUS से एक रिवर निकलती है, यूकॉन रिवर, जो यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में, यहाँ पे एक बेरिंग सी थी, बेरिंग सागर था, उस सागर में जाके ये रिवर गिरती है। वो कहाँ से निकलती है? ब्रिटिश कोलंबिया PLATEAUS या कोलंबिया PLATEAUS से, यहाँ से निकलती है। ब्रिटिश कोलंबिया PLATEAUS से ये रिवर निकलती है और कहाँ जाती है? बेरिंग सी में। और ये यहाँ पे यूकॉन PLATEAUS था, तो ब्रिटिश कोलंबिया PLATEAUS से एक रिवर ओरिजिनेट हो रही है जिसका नाम है यूकॉन रिवर। वो यूकॉन PLATEAUS से होते हुए बेरिंग सी में गिर रही है। तो ये आप इतना ध्यान रखिएगा। उसके बाद जब हम नीचे आते हैं तो उसका नाम है कैस्केड रेंज। यहाँ पे कैस्केड रेंज मिलती है। कैस्केड रेंज के जो हाईएस्ट पीक है, कैस्केड रेंज का जो हाईएस्ट पीक है उसका नाम है माउंट रेनियर। ध्यान रखिएगा, काफ़ी क्वेश्चंस बन सकते हैं इन माउंटेन रेंज में। मैच द फॉलोइंग हो सकता है कि आपको एक तरफ रेंज दे दी जाएगी, एक तरफ माउंटेन्स दे दिए जाएंगे, आपको मैच करना पड़ेगा, या फिर आपको <clears throat> ये एक ऑर्डर है इनका, तो आपको एक ऑर्डर में इनको लगाना होगा। तो ध्यान रखिएगा, ये इसी ऑर्डर में आप चलेंगे तो ज़्यादा ईजी रहेगा आपको, और इससे क्वेश्चंस भी बहुत अच्छे अच्छे आते हैं। तो अभी हम ये कैस्केड रेंज पे ध्यान देंगे। कैस्केड रेंज की हाईएस्ट पीक जो है वो है माउंट रेनियर। फिर उसके बाद जब हम नीचे आते हैं तो हमें मिलेगा सीरा नेवाड़ा। ये देखिए, ये सीरा नेवाड़ा है।
अब सीरा नेवाड़ा किस चीज़ के लिए फेमस है? सीरा <coughs> सॉरी सीरा नेवाड़ा सीरा नेवाड़ा जो है वो माउंट विटनी माउंट विटनी वहाँ पे एक माउंटेन पीक है और वो अमेरिका की दूसरे नंबर की हाईएस्ट पीक है। पहले नंबर की अमेरिका की हाईएस्ट पीक माउंट मिंकली थी मैकली थी और दूसरे नंबर की हाईएस्ट पीक जो है वो है माउंट विटनी। तो इतना क्लियर हो गया होगा आपको। अब आगे देखते हैं। माउंट विटनी सीरा नेवाड़ा की हाईएस्ट पीक है और ये जो माउंट विटनी है ये ओनली ब्लॉक माउंटेन है और ये वर्ल्ड का डिटेल्ड ब्लॉक माउंटेन है, या फिर सबसे आप बता सकते हैं डिटेल्ड, डिटेल को आप बताएंगे किस तरीके से, वर्ल्ड की, विश्व की विस्तृत माउंटेन रेंज में से ये एक है और इसका नाम है माउंट विटनी और ये ब्लॉक माउंटेन है। चलिए इसके नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको मिलेगा ये सी, सीरा माद्रे ऑक्सीडेंटल है। ये ये इधर जब नीचे देखेंगे तो यहाँ पे सीरा माद्रे ऑक्सीडेंटल है। इसके अपोजिट में एक और है Sierra Madre Oriental. Occidental next slide में देखते हैं, उसमें लिखा हुआ है, इसमें नहीं है। चलिए देखिए मैं बताता हूँ। Madre M A D R E Occidental O C C I D E N T A L Occidental. तो ये ऑक्सीडेंटल और ओरिएंटल जो वर्ड हैं ये दोनों अपोजिट में हैं। ये इधर ऑक्सीडेंटल है और इस तरफ ओरिएंटल है। तो ये कुछ नहीं है, ऑक्सीडेंटल को हम लोग शायद लैटिन में वेस्टर्न बोलते हैं, तो ये वेस्टर्न हो गया है। और ओरिएंटल, ओरिएंटल जो वर्ड है ये ईस्ट हो गया है। बस इसका इतना ही डिफरेंस है, बाकी ये आपको कंफ्यूज करने के लिए ही है, ओसीडेंटल एंड ओरिएंटल। इस ओसीडेंटल के पास आप देखेंगे <coughs> इस जगह पे एक डेथ वैली है। डेथ वैली को वर्ल्ड में हॉटेस्ट प्लेस के लिए जाना जाता है और ये <coughs> और ये लगभग 28 metre approx below the sea level है, मतलब इसकी गहराई भी बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए वैली से ये कोई रिवर वाली वैली नहीं है, इसका बस सिर्फ एक नाम है, ये यहाँ पर प्रेजेंट है, बस इसका एक नाम है, इसीलिए इसको डेथ वैली बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे ये वर्ल्ड की हॉटेस्ट प्लेस है। वर्ल्ड की हॉटेस्ट प्लेस एक प्री डिफाइंड नहीं होती है, हर साल बदलती रहती है, लेकिन ये 1913 में जब यहाँ पे एक टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था उस टाइम यहाँ पे टेम्परेचर कुछ 53 डिग्री सेल्सियस था, तो इसीलिए ये वर्ल्ड की हॉटेस्ट प्लेस बन गई थी उस टाइम। और अभी भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं, अभी एलिजा इजिप्ट में शायद वर्ल्ड की हॉटेस्ट प्लेस थी जहाँ पे टेम्परेचर 58 डिग्री था। तो ये यहाँ पर वर्ल्ड की हॉटेस्ट प्लेस के नाम से जानी जाती है, डेथ वैली है, और ये 28 metre approx below the sea level है। और यहाँ पे जो टेम्परेचर यूजुअली रहता है वो 50 टू 55 के बीच में, 50 टू 55 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है। चलिए फिर इसके नीचे मैंने आपको बताया सीरा माद्रे ओसिडेंशियल है, यहाँ पे कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट पीक वगैरह नहीं है। फिर इसके अपोजिट में सीरा माद्रे <coughs> ओरिएंटल है, तो इधर भी कुछ आपको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर ग्रैंड बेसिन है, सॉरी हाँ ग्रैंड बेसिन है, ग्रेट बेसिन है यहाँ पर। ये एक टाइप का प्ले प्लेट्यू टाइप का है। फिर उसके बाद आप नीचे आएंगे उसके, तो उसी के नीचे आपको मिलेगा कोलोराडो प्लेट्यू। यहाँ पर, यहाँ पर आपको कहीं कोलोराडो प्लेट्यू मिलेगा। आप देख पा रहे होंगे अपने मैप में, अगर आपके पास मैप है, एटलस लेके बैठे हैं आप, तो साथ में आपको दिखता जाएगा यहाँ पे कोलो-, कोलोराडो प्लेट्यू है। और इसी के पास थोड़ा सा ऊपर आप देखेंगे तो ग्रेट बेसिन है। <coughs> इतना चीज़ क्लियर है आपको। फिर उसके बाद हम मैक्सिको के, मैक्सिको में देखेंगे, यहाँ पे सेंटर में ये जो प्लेट्यू है, इधर एक प्लेट्यू है, इसको बोलते हैं हम मैक्सिकन प्लेट्यू, और ये सिल्वर के लिए फेमस है, famous for silver. Mexican plateau जो है वो सिल्वर के लिए फेमस है। तो देखिए यूकॉन प्लेट्यू हमने मार्क किया था यहाँ पर, ये सेंटर में था अलास्का और ब्रुक्स रेंज के बीच में। इसके बाद कोलंबिया प्लेट्यू हम लोगों ने देखा था, कोस्ट रेंज पे था, इधर इधर कोस्ट रेंज पे कोलंबिया प्लेट्यू था। ब्रुक्स रेंज में हम लोगों ने ध्यान दिया था you, Yukon, Yukon plateau. फिर उसके बाद ग्रेट, ग्रेट बेसिन हम लोगों ने देखा था यहाँ। फिर उसी के नीचे कोलोराडो प्लेट्यू था, और ओजोरैक खैर इधर है, इस तरफ है ओजोरैक, ओजोरैक पे आएंगे अभी। फिर इसके बाद मैक्सिकन प्लेट्यू देखा है, ये यहाँ पे मैक्सिकन प्लेट्यू है। और मैक्सिकन प्लेट्यू फेमस किस चीज़ के लिए है, वो है हमारा सिल्वर, सिल्वर के लिए मैक्सिकन प्लेट्यू फेमस है। तो ये इसी ऑर्डर में ये जो वेस्टर्न कॉरिडोर है, तो इसको आपको याद रखना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा इसी ऑर्डर में, तो का, काफ़ी क्वेश्चन आपको इजीली सॉल्व हो जाएंगे। चलिए इस तरफ आते हैं हम लोग, अब इसके <clears throat> ईस्टर्न फेस में आते हैं। देखिए इधर एक रेंज है, इस रेंज को बोलते हैं एपलाशियन, लिख लीजिएगा, mountain range, Appalachian mountain range. ये काफ़ी कुछ हमारे इंडिया में जो अरावली रेंज है उसी के टाइप की रेंज है, क्योंकि दोनों में इरोजन अच्छे से हो रहा है। देखिए अरावली रेंज को छोड़िए अभी, इसमें देखिए इसका जो हमारा नॉर्थ वाला पार्ट है, इसका जो नॉर्थ पार्ट है ये एक कोल प्रोडक्शन के लिए बहुत फेमस है। यहाँ पे को, कोयले की खदान है और वहाँ पर मिलता है एंथ्रासाइट।
एंथ्रासाइट कोल मिलता है वहाँ पर, और वो कोल बहुत ही अच्छा थर्मल कैपेबिलिटी से होता है, तो इसीलिए वो बहुत फेमस कोल है। और इसके साउथ में मिलता है हमें आयरन। तो ये दोनों, दोनों तरफ इसके एक तरफ एंथ्रासाइट कोल है और दूसरी तरफ आयरन है, इसी कारण इसका इरोजन ज़्यादा हो रहा है। इसके सेंटर में इसकी एक पीक है, एक माउंटेन पीक है इसकी। उस माउंटेन पीक का नाम है Mount Michel. Mount Michel, Mount Michel इसकी पीक है, ध्यान रखिएगा। एपेशियन <coughs> माउंटेन रेंज की एक तरफ एंथ्रासाइट है, दूसरी तरफ इसमें आयरन है, और सेंटर में इसके जो इसकी हाईएस्ट पीक है उसका नाम है माउंट मिशेल। और ये इरोजन, इरोजन के लिए ये जाना जा रहा है आजकल। फिर इसके बाद हम लोग ध्यान देंगे तो यहाँ पे बहुत सारे लेक्स हैं, ये ग्रेट लेक्स हैं, इनके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, उसमें लेक्स कवर करेंगे। कुछ लेक्स हैं यहाँ पर और ये लेक्स हैं, इनके लेक्स एंड रिवर्स के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी हम लोग चलते हैं, यहाँ पर कैनेडन, कैनेडियन शील्ड है, यहाँ पे कैनेडियन शील्ड है। कैनेडियन शील्ड में ऐसा कोई पर्वत या कोई माउंटेन रेंज तो नहीं है, इसमें भी लेक्स ही आ रहे हैं, तो ये भी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करते हैं। देखिए इसमें यहाँ पे आते हैं हम लोग रॉकी माउंटेन रेंज पे। ये रॉकी माउंटेन रेंज है, सबसे लंबी माउंटेन रेंज है NORTH AMERICA की, यहाँ से शुरू होके पूरा नीचे तक आती है। तो रॉकी माउंटेन्स के बारे में हम लोग बात करेंगे, इसमें क्या-क्या, कौन-कौन सी पीक्स हैं। ये जो हमारी माउंट, रॉकी माउंटेन रेंज है, ये NORTH AMERICA Continent की सबसे लंबी माउंटेन रेंज है, और इसका इधर एक हाईएस्ट पीक है, उसको बोलते हैं माउंट एल्बर्ट। माउंट एल्बर्ट बोलते हैं इसको। चलिए एक बार पूरा फिर से रिवाइज कर लेते हैं कहाँ पर क्या था, मार्क करते चलिए। ये ब्रूक्स रेंज थी, फिर इसके बाद अलास्का रेंज आई थी, और इन दोनों के बीच में प्लेट्यू था जिसको हम लोग बोलते थे यूकॉन प्लेट्यू। ब्रूक्स रेंज की हाईएस्ट माउंटेन पीक जो थी वो थी इजोटो, और फिर इसके बाद जो अलास्का माउंटेन रेंज थी उसकी हाईएस्ट पीक थी Mount McKinley. Mount McKinley North America continent की सबसे ऊंची पीक है और ये एक एक्टिव वॉल्केनो है, सबसे ऊंची चोटी है इसकी, और NORTH AMERICA Continent की सबसे ऊंची चोटी है, और ये एक एक्टिव वॉल्केनो, वॉल्केनो भी है, ज्वालामुखी भी है एक्टिव। फिर उसके बाद हम लोग नीचे आए थे तो कोस्ट रेंज था, कोस्ट रेंज में <coughs> कोस्ट रेंज की हाईएस्ट पीक जो थी वो थी माउंट लोगन।
और माउंट लोगन के साथ साथ इसके नीचे जो हम लोगों ने पढ़ा था तो वो था ब्रिटिश कोलंबिया प्लेट्यू। और यहाँ से एक रिवर निकल रही थी जो यूकॉन प्लेट्यू के होते हुए बेरिंग सागर में गिर रही थी, उस रिवर का नाम था यूकॉन रिवर। फिर उसके बाद हम नीचे आए थे तो कैस्केड रेंज मिली थी हमें। कैस्केड रेंज का जो हाईएस्ट पीक था वो थी माउंट रेनियर, माउंट रेनियर। फिर उसके बाद नीचे आए थे हम, उसमें हमें मिला था सीरिया नेवाड़ा। ये नेवाड़ा में हम लोग को एक हाईएस्ट पीक मिली थी जो थी माउंट विटनी, जो वर्ल्ड की डिटेल्ड या वर्ल्ड की विस्तृत ब्लॉक माउंटेन रेंज में से एक है। तो ये, ये थी ब्लॉक माउंटेन, इसके ध्यान रखिएगा ब्लॉक माउंटेन है ये, ये ब्लॉक माउंटेन है। और इसी के साथ साथ ये यूएसए की, यूएसए की सेकंड हाईएस्ट पीक थी। फर्स्ट थी एवरे अलास्का में माउंट मैकिनली, और सेकंड जो है वो है माउंट <coughs> विटनी। तो चलिए इतना क्लियर हो गया। फिर उसके बाद ये सीरिया नेवाड़ा था, सीरिया मैत्रा ओसिडेंटल था और यहाँ पे ओरिएंटल था। फिर इसके बाद ये एप्लाशियन, एप्लाशियन आए थे हम लोग, एप्लाशियन माउंटेन रेंज थी, ये इरोजन के कारण जानी जा रही थी। इसके साउथ में आयरन था और नॉर्थ में इसके एंथ्रासाइट कोल था, कोल के लिए फेमस है और आयरन के लिए फेमस है। और इसी के बीच में इसमें एक शहर है, यहाँ पर कहीं आपको एक शहर मिलेगा, एक नदी हटा देता हूँ मैं, आपको यहाँ पर एक शहर मिलेगा और शहर का नाम है Pittsburgh, P I T T S Burg, B U R G. Pitt Pittsburgh एक इस, आ, सिटी है जहाँ पर आ, स्टील कैपिटल बोलते हैं हम लोग इसको, steel capital of United States को हम लोग पिट्सबर्ग इस, आ, पिट्सबर्ग के नाम से जानते हैं यहाँ पे। और ये आयरन और कोल की वजह से यहाँ पे ज़्यादा फेमस है क्योंकि ये इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल एरिया बन चुका है यहाँ पे आयरन और कोल होने के कारण। उस जगह का नाम है पिट्सबर्ग और पिट्सबर्ग स्टील कैपिटल है यूएसए की। <coughs> चलिए आगे देखते हैं फिर। फिर इसके बाद एपलाशियन पर्वत पे ही हम लोगों ने एक इसकी हाईएस्ट पीक पड़ी थी, उस हाईएस्ट पीक का नाम था माउंट मिशेल। माउंट मिशेल पढ़ा था हम लोगों ने, माउंट मिशेल पढ़ा था। और इसी के पास अब आगे देखते हैं क्या क्या था। इसी के पास यहाँ पे एक और माउंटेन है छोटे छोटे, तो इस जगह पे आपको माउंटेन्स मिलेंगे, उसको हम लोग बोलते हैं ब्लू माउंटेन। और इधर ही एक प्लेट्यू रीजन है, प्लेट्यूज हैं इधर ही एक, एक प्लेट्यू रीजन पाया जाता है, उस जगह को हम लोग बोलते हैं पिटमोंड PLATEAUS.
लिख लीजिएगा, एपलाशियन पर्वत के ईस्टर्न साइड में ब्लू माउंटेन है और पिटमोंट प्लेट्यू रीजन है। चलिए फिर इसके बाद रॉकी माउंटेन रेंज देखी हम लोगों ने। रॉकी माउंटेन रेंज एक लंबी लंबी माउंटेन रेंज है बहुत, जो कि यहाँ से आती है पूरा, और ये NORTH AMERICA की लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज में आती है और इसकी हाईएस्ट पीक का नाम है माउंट एल्बर्ट। माउंट एल्बर्ट इसकी हाईएस्ट पीक है। किसकी? रॉकी माउंटेन रेंज की हाईएस्ट पीक माउंट एल्बर्ट है और Rocky mountain range North America की लॉन्गेस्ट <coughs> RANGES में से रेंज, लॉन्गेस्ट रेंज है। चलिए आगे देखते हैं फिर।